हेलो दोस्तों, स्वागत है नई वीडियो में। आज बात करेंगे UCO bank versus bank of India bank. अगर इन दोनों बैंकों में से कोई भी एक बैंक में आप ऑनलाइन घर बैठे सेविंग अकाउंट ओपन करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूं कि यूको बैंक में आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए या फिर बैंक ऑफ इंडिया बैंक में आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए। यूको बैंक में आपको कौन सा डेबिट कार्ड मिलता है, क्या-क्या सर्विसेज मिलता है, क्या-क्या फीचर्स मिलता है अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं तो। साथ में बैंक ऑफ इंडिया बैंक में भी क्या-क्या नया चेंजेस हुआ है, क्या-क्या सर्विसेज आपको देखने को मिलता है, कौन सा डेबिट कार्ड मिलता है, चार्जेस क्या-क्या रहने वाला है, वो सारा कुछ डिटेल्स में बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं दोनों बैंकों की ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग से। तो दोनों ही बैंक गवर्नमेंट बैंक है और दोनों ही बैंकों ने ऑनलाइन अकाउंट ओपन करने का फैसिलिटी दे रखा है। आप दोनों बैंकों में ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं। वीडियो केवाईसी का भी फैसिलिटी दे रखा है, तो किसी भी तरह का कोई भी केवाईसी के लिए आपको फिजिकल ब्रांच में जाने की ज़रूरत नहीं है। सारा कुछ आपका डिजिटली फुल केवाईसी कंप्लीट होकर आपका सेविंग अकाउंट ओपन हो जाएगा। दोनों बैंकों में इंटरेस्ट रेट की बात करें, ब्याज दर की बात करें तो यूको बैंक में आपको सालाना इंटरेस्ट रेट मिलता है 2.60%, जो कि क्वार्टरली बेसिस पे आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। क्वार्टरली बेसिस पे अकाउंट पे पैसा कैसे क्रेडिट होता है ये सब अगर आप जानना चाहते हैं तो और मेरे वीडियो को आप जाके चेक कर सकते हैं। जो भी इंटरेस्ट रेट होता है वो सालाना बेसिस पे कैलकुलेट होता है और क्वार्टरली बेसिस पे आपके अकाउंट में क्रेडिट होता है। आप जितना पैसा रखते हैं अपने अकाउंट में, क्वार्टरली मतलब हर तीन तीन मंथ के बाद आपके अकाउंट जो भी इंटरेस्ट रेट बनेगा वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। बैंक ऑफ इंडिया बैंक में इंटरेस्ट रेट ब्याज दर की बात करें तो इसमें आपको मिलता है 2.75% का इंटरेस्ट रेट एनुअली और इसमें भी क्वार्टरली बेसिस पे आपके अकाउंट में क्रेडिट किया जाता है। अब दोनों बैंकों की डेबिट कार्ड चेकबुक की बात करें तो दोनों बैंकों में आपको डेबिट कार्ड और चेकबुक दोनों मिलता है। यूको बैंक में अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं तो उसमें आपको डेबिट कार्ड भी मिलता है, चेकबुक भी मिलता है। बाकी जो भी पैसे ट्रांसफ़र करने के तरीके होते हैं जैसे कि N E F T, R T G S, U P I वगैरह, वो सारा कुछ मिल जाता है। मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग, ये सारा कुछ आपको मिल जाता है। सेम उसी तरह से बैंक ऑफ इंडिया बैंक में भी ये बैंक ऑफ इंडिया बैंक में भी आपको debit card, chequebook, internet banking, mobile banking और जो भी पैसे ट्रांसफ़र करने के फैसिलिटी होते हैं N E F T, R T G S, I M P S, U P I, वो सारा कुछ आपको देखने को मिल जाता है। मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग भी आपको देखने को मिल जाता है। ऑनलाइन भी रजिस्टर कर सकते हैं। अगर दोनों बैंकों की डेबिट कार्ड के बारे में बात करें कि दोनों बैंकों में कौन सा डेबिट कार्ड मिलता है, डेबिट कार्ड का चार्जेस कितना होता है, तो यूको बैंक में डेबिट कार्ड के बारे में बात करें तो यूको बैंक में मिलता है आपको क्लासिक डेबिट कार्ड, जिसका चार्जेस होता है डेढ़ सौ रुपये। पहले ईयर माने कि फर्स्ट ईयर फ्री होगा, पहले साल आपसे कोई भी चार्जेस नहीं लिया जाएगा। सेकेंड ईयर से ये चार्जेस अप्लीकेबल होगा। लेकिन अभी जो भी बैंक में ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो उसमें आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड दिया जा रहा है, जिसका चार्जेस यहाँ पे इसमें चार्जेस भी 200 है और जो एमसी चार्जेस है, एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस, वो भी 200 है। तो अभी ज़्यादातर अकाउंट अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड देखने को मिलता है, जिसका चार्जेस आपसे इशुएंस चार्जेस दो सौ रुपये लिया जाएगा, साथ ही साथ एनुअली मेंटेनेंस चार्जेस आपसे दो सौ रुपये लिया जाएगा, आपके अकाउंट से ऑटोमेटिकली कट हो जाएंगे अगर आप यूको बैंक में अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो। बैंक ऑफ इंडिया बैंक का डेबिट कार्ड के बारे में बात करें तो बैंक ऑफ इंडिया बैंक में अभी जो डेबिट कार्ड आपको मिल रहा है वो प्लेटिनम डेबिट कार्ड दिया जाता है और जो इसका चार्जेस होता है जीएसटी मिला के दो सौ पंचानवे रुपये यहाँ पे चार्जेस अभी लिया जा रहा है। दो सौ पंचानवे रुपये चार्जेस लिया जा रहा है अगर आप बैंक ऑफ इंडिया बैंक में अकाउंट ओपन करते हैं तो। बाकी दोनों बैंकों की जो डेबिट कार्ड है उसका ट्रांजैक्शन लिमिट वगैरह की बात करें तो नॉर्मल आपको पच्चीस हज़ार रुपये तक डेली ट्रांजैक्शन लिमिट मिल जाता है, मंथ में चार फ्री ट्रांजैक्शन मिल जाता है। अगर बात करें क्या ये दोनों बैंक जीरो बैलेंस अकाउंट है तो दोनों बैंक यहाँ पे जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं है। यूको बैंक में अगर आप अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो इसमें आपको डिपेंड करता है कि आप कौन सिटी से अपना अकाउंट ओपन कर रहे हैं, उसके अनुसार से आपको पैसे मेंटेन करके रखने होंगे। बट ये पब्लिक सेक्टर बैंक है, गवर्नमेंट बैंक है, तो ये पाँच सौ रुपये से अकाउंट ओपनिंग होना शुरू हो जाता है, यानी कि आप अपने अकाउंट में पाँच सौ रुपये भी रखेंगे तो भी आपसे कोई भी नॉन मेंटेनेंस चार्जेस नहीं लिया जाएगा। वहीं पे बैंक ऑफ इंडिया में बात करें तो बैंक ऑफ इंडिया बैंक में अगर आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन करते हैं तो इसमें किसी भी तरह का कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं है कि आपको अपने अकाउंट में पैसा रखना ही है। यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी लिमिट नहीं है, जीरो बैलेंस अकाउंट आप यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि दोनों बैंकों में से बेस्ट बैंक कौन सा है, तो देखिए दोनों ही बैंकों में आपको सिमिलर फीचर्स देखने को मिल जाता है, एक जैसे ही दोनों में सर्विसेज वगैरह देखने को मिल जाता है, क्योंकि दोनों ही गवर्नमेंट बैंक है। तो आप चाहें तो यूको बैंक में भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं, आप चाहें तो बैंक ऑफ इंडिया बैंक में भी अकाउंट ओपन कर सकते हैं। आपके नज़दीक में जो भी बैंक है उसका आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर सकते हैं, आप ब्रांच जाके मत ओपन करिए। सबसे अच्छा फैसिलिटी है कि आप ऑनलाइन अकाउंट ओपन कर लीजिए जो भी आपके नियरेस्ट में है, ताकि आपको जब भी कुछ भी फिजिकल की ज़रूरत पड़े तब आप जाके नज़दीकी वाले बैंक में आप इजीली पहुंच पाए और वहां से आपका जो भी प्रॉब्लम है वो आपका सॉल्यूशंस आपका वहां से हो जाएगा। और अगर आपके एरिया में दोनों बैंक है तो मैं तो कहूँगा कि यहाँ पे आपको बैंक ऑफ इंडिया बैंक में अकाउंट ओपन करना चाहिए, क्योंकि बैंक ऑफ इंडिया बैंक का ब्रांचेस सबसे ज़्यादा है और बैंक ऑफ इंडिया बैंक में आप चाहें तो अकाउंट ओपन कर सकते हो, क्योंकि इसमें कस्टमर बेस काफ़ी अच्छा है और इसमें जो है डेबिट कार्ड वगैरह आपको प्लेटिनम डेबिट कार्ड देखने को मिल जाता है। अभी बैंक ऑफ इंडिया बैंक की जो सर्विसेज में काफ़ी ज़्यादा सुधार हुआ है। तो दोस्तों मैंने आपको पूरा डिटेल्स में बता दिया कि कौन से बैंक में आपको अकाउंट ओपन करना चाहिए। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।